हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो चलिए आज बनाते हैं बेसन की चिले वाली सब्ज़ी। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है। जैसे और सब बेसन की सब्ज़ी बनाने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है, इसमें थोड़ा कम लगता है और ये टेस्टी भी बहुत ज़्यादा ही बन के तैयार होता है। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी के करीब बेसन ले रही हूँ। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालेंगे, आधा चम्मच जीरा, वन फोर्थ चम्मच हल्दी, वन फोर्थ चम्मच धनिया, उसके साथ ही वन फोर्थ चम्मच लाल मिर्च और यहाँ पे मैं वन फोर्थ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। इसे पहले अच्छे से मिक्स कर ले और पानी इसे डाल के इसमें हम क्या करेंगे कि एक एक ना ही ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला एक बैटर हम तैयार करें। तो पानी एक बार ही ज़्यादा ना डालें, धीरे धीरे करके पानी डालें। तो जितना बेसन है लगभग उतना ही ज़्यादा पानी मैंने इस्तेमाल किया है। तो ये देखिए बिल्कुल इसकी कंसिस्टेंसी आप देख रहे होंगे, चम्मच से ये आसानी से गिर जा रहा है। तो चलिए अब चिल्ला बनाते हैं। तो पैन में एक चम्मच तेल डाल के मैंने ग्रीस कर दिया है और इसे इस तरह से दो से तीन कलछी इसमें डाल के इसे अच्छे से स्प्रेड कर दे। ये मैंने गोल वाला पैन लिया है तो ये ज़्यादा फैलेगा ही नहीं। अगर आप तवा ले रहे हैं तो उसे आसानी से सावधानी से थोड़ा बनाए। तो लगभग दो मिनट के बाद मैंने इसे पलट दिया। इसे मैंने मीडियम आँच में मैं इसे बना रही हूँ। नीचे से भी मैं थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ। तो ये देखिए लगभग दो मिनट मैंने नीचे तरफ से भी सेका है तो ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे एक साइड से मोड़ते जाएँगे और इसे थोड़ा थोड़ा सा हम इस तरह से प्रेस करते जाएँगे। इससे क्या होगा कि जो ये बाइंडिंग है वो खुलेगी नहीं। तो इसे इस तरह से मोड़ते जाना है और क्या करना है कि दबाते जाना है। तो ये देखिए ये कितना अच्छा हमारा बन के तैयार हो गया है। तो जितना भी हमारे पास बैटर है उससे हम ये इसी तरह से बना लेंगे। तो हमारे पास ये तीन चिल्ला बन के तैयार हुआ है, जिसे मैंने पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे डाल दिया था ठंडा होने के लिए। इसे ये बहुत ही आसानी से कट जाता है, बिल्कुल भी फैलता नहीं, टूटता नहीं है। तो ये देखिए मैंने सारे चिल्ले को काट लिया है, बिल्कुल इसी शेप में आपको काटना है। तो चलिए अब हम सब्ज़ी बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो उससे पहले ही मैंने एक टमाटर को इस तरह से मिक्सर जार में इसे हम पीस लेंगे। आप चाहे तो चॉप करके भी डाल सकते हैं। तो पैन में लिया है दो चम्मच सरसों तेल। सरसों तेल में इसे बनाइए, ये ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। वन फोर्थ चम्मच जीरा और तीखे के अनुसार इसमें आप हरी मिर्च डालें, कुछ खड़े गर्म मसाले डाल रही हूँ और दो तेज़पत्ता डाल दें। हल्का सा इसे तीस सेकंड तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। सारे मसालों की खुशबू टेस्ट इसमें आ जाना चाहिए। एक मीडियम साइज़ का प्याज मैं काट के डाल रही हूँ। इसे अच्छे से हल्का ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। तो प्याज को हमें बहुत ज़्यादा रेड नहीं करना, बस हल्का सा ब्राउन करना है। तो ये देखिए लगभग प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। तो हम इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया और एक चम्मच लाल मिर्च डाल रही हूँ। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ और इसे अच्छे से हम इसे दो मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए इसे ढक के हम फ्राई करेंगे ताकि इसके मसाले जो हैं अच्छे से पक जाने चाहिए। तो लगभग दो मिनट के बाद मैंने ढक्कन हटाया है। तो ये देखिए लगभग ये अच्छे से हो चुके हैं, हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। तो जो हमने टमाटर पीस के डाला था वो डाल देंगे, साथ ही इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें। अब इसे मिक्स करके अच्छे से ढक के चार से पाँच मिनट तक अच्छे से हम पकाएंगे ताकि जो तेल है, ऑयल है, वो हमारा टमाटर से अलग हो जाना चाहिए। तो चार से पाँच मिनट बाद ये देखिए इस तरह से इसका कंसिस्टेंसी इस तरह का है और कलर भी बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है, ऑयल भी धीरे धीरे इसमें से सेपरेट हो रहा है।
मैंने ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल भी नहीं किया। तो यहाँ पे मैं एक गिलास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये लगभग 500 सौ के करीब है। इसे अच्छे से मसालों से अच्छे से मिक्स कर दे और ढक के एक बॉयल आने तक हम इसे पकाएँगे। ज़्यादा नहीं, बस एक बॉयल आने तक पकाना है। लगभग तीन से चार मिनट के बाद इसमें बॉयल आने लगेगा। तो ये देखिए, ये इस तरह से होगा। तो ग्रेवी के अनुसार ही आप पानी डालें। तो अब जो भी हमने चिल्ला के टुकड़ों को किया था वो अब हम इसमें डालेंगे। तो इससे पहले हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला, क्योंकि बाद में अगर हम गरम मसाला डाल कर चलाएँगे तो जो हमारी बेसन के चिले हैं वो टूट जाएँगे। तो इस तरह से हम करके सारे चिले को इसमें डाल देंगे। अब हमें इसे ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है, बस अच्छे से ये डूब जाना चाहिए। जो ग्रेवी है उसमें अच्छे से डूब जाना चाहिए। लगभग दो मिनट तक पकाएँगे, उससे ज़्यादा नहीं। और इसे इसमें हम धनिया पत्ता डाल देंगे और उसे ढक के हम छोड़ देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर और देखने में लग रहा है ये। तो ये देखिए, ये लगभग थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, तो ढक के पाँच से सात मिनट तक हम और छोड़ देंगे। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। तो इसे खाइए, खिलाइए।